नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग डिस्कस करेंगे patent act 1970 के मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शंस। देखिए सेक्शंस बहुत सारे हैं, अभी मैं सिर्फ इस वीडियो को आपके लिए इसलिए लेकर आया हूं आपको समझ में आ जाए कि हमको पढ़ना कैसे। पता आपको सब है, टू वन जे क्या होता है, टू वन जे ए क्या होता है, टू वन एफ क्या होता है, टू वन ए सी क्या होता है, आपको पता सब है, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि मैं पढ़ना कैसे है। ये सबसे बड़ा आपका इशू है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने इधर दो तीन दिन से मुझे कॉल किया, मैसेज किया, उनको यही नहीं समझ में आ रहा है सर इतने सारे सेक्शन हम कैसे पढ़ें। भाई मेरे बहुत सिंपल है, कोशिश करूंगा आपको एकदम इजी लैंग्वेज में समझा सकूं ताकि आपका खुद इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आ जाए और ये जो एक सौ तिरसठ सेक्शन है ना, आपको पढ़ने में मज़ा आने लगेगा। फिर मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको पढ़ाना पड़ेगा। मेरी कोशिश रहेगी कि जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब मैं आपको रेगुलर बेसिस पर यूट्यूब पर वीडियोस में प्रोवाइड करता रहूँगा, लेकिन आपको एटलीस्ट एक बार शुरुआत हो जाए ना आपकी, फिर आप खुद पढ़ने लगेंगे, आपका खुद इंटरेस्ट आने लगेगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दोस्तों डिस्कस करेंगे patent act 1970 के सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस। हर एक चीज़ मेंशन है patent act 1970 में, बस आपको पढ़ना आना चाहिए। आगे बात करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं what is patent. Patent act 1970 को हम पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन पता तो होना चाहिए patent kya hota hai. अब एक चीज़ आपको यहाँ पर और बता देता हूँ, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स क्या होते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के कितने टाइप्स होते हैं, क्या-क्या उसका टर्म होता है, इस पर एक बेसिक लेक्चर फंडामेंटल्स मैं दो दिन पहले अपलोड कर चुका हूं। ऊपर आई बटन पर आपको इसका लिंक दिया गया है, यहां से जा करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो अगर आप ये वीडियो देखने जा रहे हैं तो मैं आपसे यही बोलूँगा, पहले उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद इसको देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। What is patent, patent kya hota hai? देखिए सपोज मैंने कोई चीज़ इन्वेंट करी, मान लीजिए मैंने कोई एक मशीन बनाई, सपोज ये एक मशीन मान लीजिए मैंने मशीन बनाई, ठीक है, ये मैंने मशीन बनाई। अब इस मशीन को मैं चाहता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ इस पर मेरा अधिकार हो, मेरे नाम से बेची जाए। कोई भी चीज़ हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि मशीन, आप मान लीजिए मोबाइल फ़ोन बनाते हैं, मान लीजिए आप लैपटॉप कंप्यूटर्स बनाते हैं, मान लीजिए आप कोई इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस बनाते हैं, कोई कार बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, ये कुछ भी हो सकती है। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो ये है कि ये नई होनी चाहिए। इसके लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की भाषा में वर्ड यूज़ किया गया नॉवेल। नॉवेल यानी कि न्यू, नई होनी चाहिए। ये प्रोसेस, ये टेक्नोलॉजी, ये आपका प्रोडक्ट नया होना चाहिए। मार्केट में ऐसा कोई दूर दूर तक प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए। जो आप इन्वेंट कर रहे हैं ना, इसकी दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। पहला क्या है, नया होना चाहिए, नॉवेल मतलब कि नया होना चाहिए। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि मैं ये चाहता हूँ कि इस पर सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार हो, इस पर सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार हो, मतलब कि मेरे अलावा और कोई इसको यूज़ ना कर पाए। तो मतलब कि इस मशीन पर या जो भी मैंने इन्वेंट किया है इस पर मेरा अधिकार हो, एक्सक्लूसिव राइट्स हो। एक्सक्लूसिव का मतलब सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार और किसी का कोई अधिकार नहीं, या फिर मैं चाहूँ तो अगर किसी को ऑथराइज कर सकता हूँ तो उसका अधिकार हो।
अगर इसके अलावा किसी ने इससे छेड़खानी करी या फिर एक तरह की जालसाजी करी, वॉयलेशन किया या ब्रीच, या जिसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की भाषा में एक शब्द यूज़ किया जाता है इनफ्रिंजमेंट, इनफ्रिंजमेंट, तो मैं उसके अगेंस्ट केस कर सकूं अगर किसी ने जालसाजी करी, ठीक है, मेरे मशीन को, मेरे प्रोडक्ट को डुप्लीकेट बनाने की कोशिश करी या इलीगल तरीके से बेचने की कोशिश करी, तो मैं उसके अगेंस्ट केस कर सकता हूँ। तो इसको जो वर्ड को बोलते हैं, जो उसने धोखाधड़ी करी, जालसाजी करी, इसको क्या बोलते हैं? इनफ्रिंजमेंट, ठीक है। अब देखिए, आपने बना ली मशीन, पहली चीज़ नया होना चाहिए प्रोडक्ट, प्रोसेस, टेक्नोलॉजी जो भी है एकदम नई होनी चाहिए, मार्केट में दूर दूर तक नहीं होनी चाहिए। बनाने के बाद आपको ये लगेगा कि इस पर मेरा अधिकार होना चाहिए, इस पर कोई किसी और का अधिकार ना हो, सिर्फ और सिर्फ मेरे नाम से बेचा जाए। तो अब ये आपको अधिकार कैसे मिलेगा? उसका एक प्रोसेस होता है। प्रोसेस क्या होता है? प्रोसेस ये होता है भाई मेरे कि आपको जाना पड़ेगा, जाना पड़ेगा गवर्नमेंट के पास। गवर्नमेंट से आपको लेना पड़ेगा लाइसेंस। गवर्नमेंट आपको जो लाइसेंस देगी उसी लाइसेंस को हम क्या बोलते हैं? पेटेंट। और वो जो लाइसेंस होगा उसको बोलते हैं एक्सक्लूसिव लाइसेंस। और जिसको दिया जाएगा वो क्या होगा? वो होगा लाइसेंसी। एक्सक्लूसिव लाइसेंस मतलब कि सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार होगा। तो ये जो आपको अधिकार दिया जाएगा, तो ये आपको लाइसेंस दिया जाएगा, तो ये जो लाइसेंस है इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं पेटेंट। बात आपको क्लियर समझ में आ गई? I hope आपको समझ में आ गया होगा patent kya hota hai. एटलीस्ट पता तो होना चाहिए patent kya hota hai. आगे फिर हम लोग बाकी चीज़ें पढ़ेंगे। बात यहाँ तक समझ में आ गई patent kya hota hai, मैंने बता दिया आपको एक एक चीज़ बहुत सिंपल और बहुत आसान भाषा में। आगे चलते हैं। देखिए मैंने क्या बोला, इस पर क्या होना चाहिए? सिर्फ और सिर्फ मेरा अधिकार होना चाहिए और गवर्नमेंट जो है आपको एक्सक्लूसिव लाइसेंस देगी, एक्सक्लूसिव लाइसेंस देगी। ये कहाँ पर मेंशन है? ये मेंशन है सेक्शन टू, सेक्शन टू वन एफ में मेंशन है। चलिए देख लेते हैं आगे। सेक्शन टू वन एफ क्या कहता है, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या कहता है? Exclusive licence means a licence from a patentee. Patentee मतलब कि जो पेटेंट करा रहा है, which confers on the licensee और on the licensee and the persons authorised by him. मतलब कि ये एक्सक्लूसिव लाइसेंस होगा सिर्फ और सिर्फ किसके लिए? जो पेटेंटी है या जिसने इन्वेंट किया है, जो इन्वेंटर है, या अगर वो चाहे तो किसी पर्सन को ऑथराइज कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ उसका अधिकार होगा और ये एक्सक्लूसिव लाइसेंस होगा सिर्फ और सिर्फ उसके लिए। तो यहाँ पर आपको ये पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है सेक्शन। कौन से सेक्शन में ये बात कही गई है? सेक्शन टू वन एफ। कौन सा शब्द वर्ड यूज किया गया है? Exclusive licence.
ठीक है दोस्तों, यहाँ तक बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं। अब देखिए क्या होता है, जो मैंने इन्वेंट किया, जो मैंने इन आविष्कार किया है, ठीक है। अब ये आविष्कार का मतलब क्या है उसको भी समझते हैं। patent act section में दिया गया है two one J, patent act 1970 section two one J, यहाँ पर बताया गया है कि जो इन्वेंशन होता है इसका क्या मतलब होता है। इन्वेंशन जो भी हमने पहले थोड़ी देर पहले शब्द यूज़ किया, इसका मतलब क्या होता है। मैंने आपको बताया ना, हर एक चीज़ का मतलब, हर एक डेफिनेशन patent act 1970 में दी गई है। बस आपको पता होना चाहिए कि हमको इसको पढ़ना कैसे है। हमने पढ़ा patent act क्या होता है, patent kya hota hai, not patent act, patent kya hota hai, क्या होता है, किसको दिया जाता है, एक्सक्लूसिव लाइसेंस होता है। तो हमने एक्सक्लूसिव लाइसेंस पढ़ लिया। उसके पहले हमने बोला था मान लीजिए हम कोई नई चीज़ इन्वेंट करते हैं, तो अब वर्ड आया इन्वेंशन, आविष्कार। अब हम ये भी समझते हैं कि आविष्कार क्या होता है। देखिए क्या कह रहा है, invention means a new product और प्रोसेस। जैसा कि मैंने आपको बताया, नया प्रोडक्ट होना चाहिए, नया प्रोसेस होना चाहिए, नई टेक्नोलॉजी होना चाहिए। Involve, involving an inventive step and capable of industrial application. क्या लिखा हुआ है समझ लीजिए। इसका क्या कहने का मतलब है, इन्वेंशन को तीन पार्ट में इसने डिवाइड कर दिया। कौन से तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया दोस्तों? न्यू प्रोडक्ट या फिर प्रोसेस, ठीक है। दूसरा पार्ट इसने डिवाइड कर दिया इन्वेंटिव स्टेप। तीसरा पार्ट इसने डिवाइड कर दिया capable of industrial application, capable of industrial application. अब जरा इसको ध्यान से समझिए, देखिए क्या है। इन्वेंशन में इन्होंने तीन वर्ड इंक्लूड कर दिए, ठीक है। कौन कौन से तीन वर्ड इंक्लूड कर दिए? New product, process, inventive step, capable of industrial application. इन्हीं से हम पता लगा लेंगे इन्वेंशन का मतलब क्या होता है। इन्वेंशन का मतलब ये होता है कि इन्वेंशन जो है हमारा नया होना चाहिए, एकदम नया होना चाहिए। नया प्रोडक्ट हो सकता है, नया प्रोसेस हो सकता है, नई टेक्नोलॉजी हो सकती है, जिसमें क्या क्या होगा, जिसमें इन्वेंटिव स्टेप भी होना चाहिए और ये कैपेबल होना चाहिए इंडस्ट्री में अप्लाई करने के लिए। बेसिकली इन्वेंशन हम तभी बोलेंगे, कब बोलेंगे, जब ये तीन स्टेप वो फॉलो करेगा। कौन कौन से? पहला, नया प्रोडक्ट होना चाहिए, नया प्रोसेस होना चाहिए, इन्वेंटिव स्टेप। इन्वेंटिव स्टेप का मतलब समझिए, इन्वेंट, इन्वेंशन से बना इन्वेंटिव, ठीक है। इन्वेंट मतलब कि आप जो इन्वेंट कर रहे हैं, जो आप आविष्कार कर रहे हैं, उसके क्या स्टेप हैं। मतलब कि मान लीजिए सपोज आप कोई नई चीज़ डिज़ाइन करने जा रहे हैं, तो आपकी शुरुआत कहाँ से, मतलब बेसिकली आपने पहले उसके बारे में पढ़ा, फिर उसके लिए क्या-क्या हमें इंस्ट्रूमेंट्स लगेंगे, क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, वो हर एक एक चीज़ स्टार्टिंग से लेके, शुरुआत से लेके और एंड तक, जहाँ तक आपका पूरा प्रोडक्ट बनेगा, ये जो पूरा प्रोसेस होता है स्टेप बाय स्टेप, इसको बोलते हैं इन्वेंटिव स्टेप। इन्वेंटिव स्टेप, ठीक है, दूसरा हो गया इन्वेंटिव स्टेप। तीसरा क्या कह रहा है, कैपेबल ऑफ इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन, मतलब कि जो आप बनाएंगे प्रोडक्ट वो कैपेबल होना चाहिए इंडस्ट्री में अप्लाई करने के लिए। बेसिकली कहना ये चाह रहा है कि उसको हम बिजनेस में या मार्केट में उसको हम यूज़ कर सकें, अप्लाई कर सकें। आगे बात समझ में, शुद्ध भाषा में क्या कह रहा है, इन्वेंशन का मतलब क्या होता है? इन्वेंशन का मतलब यही होता है, वो कह रहा है कि इन्वेंशन हम तभी मानेंगे जब वो एक नया प्रोडक्ट या नया प्रोसेस होगा और इन्वेंटिव स्टेप होगा इसमें, और इसके साथ साथ ये कैपेबल होना चाहिए इंडस्ट्री में अप्लाई करने के लिए, मतलब बेसिकली मार्केट में इसका यूज़ किया जा सके, तभी हम उसको इन्वेंशन मानेंगे। ये कहाँ पे कहा गया है? ये patent act 1970 के section two one J, section two one J, याद रखिएगा। इन्वेंशन क्या वर्ड की बात हो रही है? इन्वेंशन। दो सेक्शन बता दिए हैं, भूलिएगा मत। Section two one F exclusive licence, section, section two one J invention. ठीक है, आगे चलते हैं। अब देखिए यहां पर दो वर्ड यूज हुए हैं, कौन कौन से? इन्वेंटिव स्टेप, इन्वेंटिव स्टेप और क्या यूज हुआ है? कैपेबल ऑफ इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन। ये भी आपके सेक्शन में मेंशन है। इन्वेंटिव स्टेप क्या होता है देख लेते हैं। देखिए section two one J A already mention है आपके patent act 1970 में। मैंने बोला ना हर एक एक वर्ड का डेफिनेशन दिया गया है, बस आपको पढ़ना आना चाहिए। इन्वेंटिव स्टेप क्या है, क्या कह रहा है, इसका डेफिनेशन लिखा है। ये हमें डेफिनेशन पढ़ने की जरूरत नहीं, मैंने ऑलरेडी आपको भी बता दिया। कह रहा है means a feature of an invention that involves technical advance as compare to the existing knowledge और हैविंग इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस और both and that makes the invention not obvious to a person skilled in the art. Basically inventive step का मतलब ही यही है, शुरुआत से लेके आखिरी तक, बनाने से लेके, मतलब आपने जब से उसकी शुरुआत करी उसके बीच में क्या-क्या चीज़ें आपने, कौन सी नॉलेज यूज़ करी, आपने कहाँ से पढ़ा, कहाँ से आपने आपको उस चीज़ों के बारे में पता चला, कहाँ से आपने नॉलेज गेन करी, क्या-क्या आपका खर्चा हुआ, कितना आपका पैसा लगा, क्या-क्या सारी चीज़ें, पूरा एक एक स्टेप इन्वॉल्व हो जाता है। एक एक स्टेप पूरा जब हम जोड़ देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, उसको बोल देते हैं इन्वेंटिव स्टेप। ध्यान रखिएगा किस सेक्शन में मेंशन है, सेक्शन टू वन जे ए। ठीक है, तीसरा हो गया हमारा। चौथा जो मैंने आपको बोला था कैपेबल ऑफ इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन, कहां पर मेंशन है? Section two one A C, section two one A C, capable of industrial application in relation to an invention means that the invention is capable of being made or used in an industry. मतलब कि जो आपका इन्वेंशन है भैया, वो जो आपने बनाया है उसको इंडस्ट्री में हम अप्लाई कर सकें, बिजनेस के मार्केट में उसको हम अप्लाई कर सकें, तब तो कुछ हम मानेंगे कि हाँ इन्वेंशन हुआ है। अदरवाइज आप मार्केट में यूज़ ही नहीं कर पा रहे, आपने एक ऐसी कार डिज़ाइन करके रख दी जो कोई यूज़ ही नहीं कर पा रहा, मार्केट में ही नहीं आ रही है, तो वो इन्वेंशन नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ गई। चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या बोला, कैपेबल ऑफ इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन। मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, भूलिएगा मत।
Capable of industrial application, application किस सेक्शन में मेंशन है? सेक्शन टू वन ए सी। याद होगा दोस्तों, कभी नहीं भूलेंगे आप। कौन कौन से चार सेक्शन बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सबसे पहला exclusive licensee, exclusive licensee section two one F. दूसरा invention, invention section two one J. तीसरा inventive step section two one J A, two one J A. चौथा capable of industrial application section two one A C. I hope दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप ऐसे ही पढ़ेंगे कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस सेक्शन को आपको रटना नहीं पड़ेगा, आप बहुत आसान से तरीके से इस पूरे सेक्शन को पढ़ सकते हैं। इसी तरह से पढ़िए, आपको एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। नहीं समझ में आ रही है कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा रेगुलर बेसिस पे आपको कुछ इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देता रहूं, ताकि आपका इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट जाग जाए। इंटरेस्ट जाग जाएगा, आप खुद पढ़ने लगेंगे। Thank you very much and thank you for watching.